नमस्कार दोस्तों, मैं रामनिवास और आप सभी का तैयारी कर लो एप्लीकेशन पर हार्दिक स्वागत है। तो दोस्तों एक बार फिर अपने प्रॉफिट लॉस के बारे में बात करते हैं। जैसा कि हमने लास्ट पार्ट में पढ़ा था कि जो लाभ हानि है उसमें क्या-क्या टर्म हम यूज़ करते हैं, कैसे एग्जाम में क्वेश्चंस बनते हैं, कैसे इसका बेसिक पार्ट और कंसेप्ट किस तरीके से वर्क करता है। आ जाइए हम थोड़ा सा आगे और डिटेल में डिस्कस करते हैं कि किस टाइप से हम फाइंड आउट करेंगे और कैसे क्वेश्चंस हाई लेवल के इसमें से पूछे जाएंगे। देखिए पहला क्वेश्चन आज का क्या है और काफ़ी इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, अक्सर एग्जाम में इस टाइप के क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं, चाहे किसी भी लेवल का एग्जाम हो। स्पेशली आपका अगर स्टेट लेवल का कोई भी एग्जाम है तो उसमें से हंड्रेड एंड वन परसेंट इसमें से क्वेश्चन आता ही आता है। जैसा कि आपके कई एग्जाम है अभी आगे, जैसे एसआई का एग्जाम है, आर एस, आर एस की आने वाली वैकेंसी है, उसमें भी इस टाइप के क्वेश्चंस आपके पूछे जा सकते हैं। पटवार में तो ये पूछा जाना ही है, ठीक है। जूनियर अकाउंटेंट, एलडीसी, जो काफ़ी सारे एग्जाम है जिनमें इस टाइप के क्वेश्चंस आपके, जहाँ पर अगर ये टॉपिक अगर उसमें इंक्लूड होता है तो ये क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे। आपको क्या दिया है कि चार सौ नींबुओं का लागत मूल्य, लागत मूल्य मैंने आपको बताया, लागत मूल्य का मतलब क्या होता है, क्रय मूल्य, ठीक है। तीन सौ बीस नींबुओं के बिक्री मूल्य, बिक्री मूल्य का मतलब क्या होता है आपका, विक्रय मूल्य, ठीक है, सेलिंग प्राइस एसपी, और क्रय मूल्य मतलब क्या हो जाएगा आपका, सीपी। अब आपको दो चीजें दे रखी है, क्या दे रखा है, क्रय मूल्य के वर्ड भी दे रखा है और विक्रय मूल्य वर्ड भी दे रखा है। आपको इसकी जो मेन जो यहाँ पर जो इसकी फॉर्म है वो समझनी है कि भाई किस रूप में ये दिया गया है, क्वेश्चन किस टाइप का आपसे पूछा जाता है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर क्या लिखा है कि चार सौ नींबुओं का लागत मूल्य तीन सौ बीस नींबुओं के बिक्री मूल्य के बराबर है, ठीक है। तो आपको बताना है उस पर लाभ प्रतिशत क्या होगा। अब एग्जाम में क्या होता है, कई बार ऐसा भी पूछ लेता है, बताइए यहाँ पर लाभ क्या होगा या हानि क्या होगी, दोनों। तो हम लाभ और हानि तब डिसाइड कर पाएंगे ना जब हम इसकी मेन फॉर्म बनाएंगे, तब हमें पता चलेगा कि यहाँ पर एक्चुअल में लाभ हो रहा है कि हानि हो रही है। और मैंने आपको बताया कि लाभ और हानि सिर्फ और सिर्फ एक इफेक्ट होता है, एक प्रभाव होता है। ये कब डिसाइड होता है कि जब हमें क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य दोनों पता होता है कि भाई अगर मान लो मैं इनिशियल स्टेज से मैं आज आगे की तरफ जाता हूं या कहीं कुछ दूसरा थोड़ा बहुत चेंज होता है, तो इस दौरान यानी एक स्थिति से अगर मैं दूसरी स्थिति में जाता हूं, तब यहां पर इस दौरान जो इंटरमीडिएट स्टेज में कुछ अगर जो चेंज आता है, परिवर्तन आता है, उसी को हम क्या बोलते हैं, लाभ या हानि बोलते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि जब मुझे लाभ और हानि डिसाइड करना है तो डिसाइड करने के लिए मुझे क्या पता होना जरूरी है, एक तो पहली टर्म पता होना जरूरी है ना, एक सेकंड टर्म पता होनी जरूरी है। फर्स्ट टर्म का मतलब है मुझे क्रय मूल्य पता होना जरूरी है, सेकंड टर्म का मतलब है मैं, मेरा विक्रय मूल्य पता होना जरूरी है। अगर मैं सिर्फ किसकी बात कर रहा हूं कि अगर मैं बात कर रहा हूं प्रॉफिट लॉस की, अगर मैं ब्याज की बात करता तो मैं मूलधन पता होना जरूरी होता और मिश्रधन पता होना जरूरी होता। इस दौरान वहां पर जो अगर जो चेंज होता वो कितना होता आपका ब्याज होता, और उसी को हम डिसाइड करते हैं, ठीक है। अब देखिए अब हम किस तरीके से पहली स्टेज और दूसरी स्टेज को डिफाइन करेंगे, कैसे इसको फाइंड आउट करेंगे। तो देखिए यहां पर कि चार सौ नींबुओं का लागत मूल्य, 400 नींबुओं का लागत मूल्य। तो मैंने ये लिख दिया कि 400 नींबू इंटू क्रय मूल्य, यानी एक का क्रय मूल्य इंटू क्या कर दूं मैं, 400। ठीक है, तो 400 का क्रय मूल्य आ जाएगा मेरे पास में। ये किसके बराबर है, ये 320 नींबुओं के विक्रय मूल्य के बराबर है। 320 नींबुओं के विक्रय मूल्य के बराबर है। आप यहां पर एक चीज नोट कर सकते हैं कि यहां पर ये फॉर्म बन रही है, जैसा कि मैंने आपको परसेंटेज में बताया था कि ये यहां पर जो फॉर्म है इस टाइप की बनेगी, two A equals to three B. और तब मैंने आपको ये भी कहा था कि ये फॉर्म बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्म है, इससे रिलेटेड एग्जाम में क्वेश्चंस काफी सारे बनते हैं और एक क्वेश्चन या दो क्वेश्चन एग्जाम में, कोई भी एग्जाम में अगर आपकी परसेंटेज, प्रॉफिट लॉस, ब्याज अगर ये टॉपिक आते हैं तो इसमें से क्वेश्चन 101% आपका पूछा जाता है। ध्यान में रखना यहाँ पर क्या बनेगा, two A equals to three B. अब इसमें होता क्या है कि ए का मान तो होता है बी के साथ वाला और बी का मान होता है ए के साथ वाला, मतलब दोनों चीज एक दूसरे के साथ वाली जो कांस्टेंट है उस जो कोफिशिएंट है उस पर डिपेंड करती है। भाई ए का मान तो हो जाएगा बी के साथ वाला और बी का मान क्या हो जाएगा ए के साथ वाला। कैसे, मैं इसको ऐसे भी लिख सकता हूं ए अपॉन बी, यानी बी को मैं नीचे ले आऊं तो तीन तो ऊपर है, दो कहां चला जाएगा नीचे। तो आप देखिए ए का मान कितना है तीन और बी का मान कितना है दो। देखिए ए का मान तीन, तीन कहाँ है बी के साथ में। तब मैं इन शॉर्ट में ये बोल सकता हूं कि अगर यहां पर two A equals to three B इस टाइप की कहीं भी अगर फॉर्म बनती है, ऐसा रूप बनता है, तो आप कह सकते हैं कि इस साइड वाले का मान होता है जो इस जो दूसरी साइड में उसके साथ वाला, और बी का मान आपका क्या हो जाएगा इस साइड में जो ए है उसके साथ वाला। तो इसी तरीके से यहां पर हम देखते हैं कि जो क्रय मूल्य इसका मान कितना हो जाएगा जो विक्रय मूल्य के साथ में, और विक्रय मूल्य का मान कितना हो जाएगा जो क्रय मूल्य के साथ में। तो मैं इसको इस फॉर्मेट में लिख लेता हूं, क्रय मूल्य और बटे में क्या लिख देता हूं मैं, विक्रय मूल्य। ठीक है, क्रय मूल्य बटे विक्रय मूल्य। तो देखिए यहां पर 320 तो है ही, अब ये 400 कहां चला जाएगा नीचे, 400 कहां चला गया नीचे। अब ये चीज देखिए आपकी कैंसिल आउट हो रही है, और इसको किससे कैंसिल आउट कर दोगे, 8 से। ये 4 बार, ये कितना हो जाएगा आपका 5 बार। तो आप ये कह सकते हैं ये कितना हो गया चार बटे पांच। अब देखिए यहां पर क्या है, क्रय मूल्य अगर 4 रुपए है तो विक्रय मूल्य कितना आपका 5। क्रय मूल्य अगर 4 रुपए है तो विक्रय मूल्य आपका कितना है 5। इसका मतलब क्या हुआ कि मैं कोई भी चीज 4 रुपए में खरीद कर और 5 रुपए में बेचता हूं, किसी भी चीज को अगर मैं 4 रुपए की चीज है उसको खरीद कर 5 रुपए में अगर मैं बेचता हूं तो इस दौरान आप देख सकते हैं मैं ज्यादा में बेच रहा हूं तो मुझे एक का क्या हो रहा है, लाभ हो रहा है। ठीक है, एक का क्या हो रहा है, लाभ हो रहा है। आपसे क्या पूछा गया है कि लाभ प्रतिशत कितना है, लाभ प्रतिशत कितना है। तो मुझे अगर परसेंटेज निकालना है, परसेंटेज प्रॉफिट अगर निकालना है, तो बात प्रॉफिट की हो रही है। प्रॉफिट कितना हो रहा है, एक का, तो मैं एक बट्टे में लाभ किस पर डिसाइड कर रहे हो आप, क्रय मूल्य पर। क्रय मूल्य कितना है आपका 4, तो बट्टे में 4 इंटू क्या कर देंगे 100, तो यहां पर अपने पास में कितना आ जाएगा 25%। कितना आ जाएगा 25%, जो कि आपका ऑप्शन कौन सा है, सी ऑप्शन आपको दिया गया है। ठीक है, समझ रहे हो बात को। देखिए इस बेसिस अपने एक क्वेश्चन और करते हैं। मैं आपसे कहूं कि 20 वस्तु, 20 वस्तु का क्रय मूल्य, 20 वस्तु का क्रय मूल्य 30 वस्तु के विक्रय मूल्य के बराबर हो, विक्रय मूल्य के बराबर हो तो कितने प्रतिशत का लाभ अथवा हानि होगी, लाभ अथवा हानि होगी। ठीक है, ये चीज आपको बतानी है। सेम क्वेश्चन है जैसा हमने किया था लास्ट, उसी पैटर्न पर था। हम क्या करेंगे, 20 वस्तुओं का क्रय मूल्य, तो मैं लिख दूंगा 20 इंटू क्रय मूल्य बराबर किसके, 30 वस्तुओं के विक्रय मूल्य के, तो 30 इंटू क्या कर देंगे, विक्रय मूल्य। ठीक है, अब देखो क्रय मूल्य का मान जो विक्रय मूल्य के साथ में, विक्रय मूल्य का मान जो क्रय मूल्य के साथ में, तो मैं इसको क्या लिखूंगा, क्रय मूल्य बट्टे क्या लिख देंगे, विक्रय मूल्य। क्रय मूल्य कितना है भाई 30, विक्रय मूल्य कितना है 20, अनुपात कितना हो गया 3:2। ठीक है, अब आप इसको इस तरीके से पढ़ सकते हो कि 3 रुपए में खरीदी, क्रय मूल्य के सामने कितना है 3, 3 रुपए में खरीदा और बेच कितने में रहे हो, 2 में। इस दौरान आपको नुकसान हो रहा है, नुकसान कितने का हो रहा है, 1 का हो रहा है। ठीक है, तो परसेंटेज अगर लॉस की मैं बात करूं तो एक का नुकसान, नुकसान हो कितना बड़ा है, नुकसान तब होता है जब हमें पता होता है कि हमने ये चीज कितने में खरीदी थी। तो खरीदी कितने में थी हमने, 3 में खरीदी थी, बटे में 3 और इंटू क्या कर देंगे 100। तो हमारा जो नुकसान है वो तैंतीस से एक बटे तीन परसेंट होगा। कितना नुकसान होगा, तैंतीस से एक बटे तीन परसेंट होगा। ठीक है, तो इस तरीके से आप क्वेश्चंस को कर सकते हैं। और ये मैंने आपको लास्ट क्वेश्चन में जो डिटेल में बताया था तो इसका डिटेल मेथड था। ठीक है, आप अगर चाहो तो इन शॉर्ट में इसको कर सकते हो, आप यहां से भी देख के कर सकते हो कि भाई क्रय मूल्य तो 20 वस्तुओं का क्रय मूल्य और 30 वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर है। सपोज करें पोज पोज। जैसे मान लो दिया हुआ है 20 वस्तुओं का क्रय मूल्य और 30 वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर है, ठीक है। तो आपको करना क्या है कि डायरेक्ट हम इन शॉर्ट में इसको करेंगे कैसे, आपको पता है। अब इस फॉर्मेट को आप अच्छी तरीके से समझ गए तो आप इसे डायरेक्ट कह सकते हो कि भाई क्रय मूल्य का मान 30 है और विक्रय मूल्य कितना है 20 है, मतलब ज्यादा में खरीदा है और कम में बेचा है, इसका मतलब मुझे नुकसान हो रहा है। और नुकसान कितने रुपए का हो रहा है, नुकसान आपका 10 रुपए का हो रहा है, कितने पर, 30 पर। तो आपको पता है लॉस हो रहा है और आप फाइंड आउट कर सकते हैं। जैसा कि नेक्स्ट क्वेश्चन है और जल्दी से मुझे करके बताओ कि इसका आंसर क्या होगा। देखिए यदि 50 कलम का क्रय मूल्य और 60 कलम के विक्रय मूल्य के बराबर है तो मैं डायरेक्ट कह सकता हूं कि 60 में खरीदी, बेची कितने में, 50 में। क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य की अगर मैं बात करूं तो मैं कह सकता हूं 60 में खरीदी, क्योंकि क्रय मूल्य का मान विक्रय मूल्य के साथ वाला है, ठीक है। तो 60 में खरीदी और बेची कितने में, 50 में। नुकसान कितने का हुआ है, 10 का, ठीक है। तो परसेंटेज लॉस कितना हो गया, 10 का। किस पर लॉस किस पर होता है, क्रय मूल्य पर। तो क्रय मूल्य कितना है, 60 बटे में कितना है, 60, इंटू क्या कर देंगे, 100, 0 से 0 गया, एक बटे छह इंटू सौ, इसका मतलब सोलह से दो बटे तीन परसेंट। तो लाभ तो होगा नहीं, लाभ वाले दोनों ऑप्शन कैंसिल हो जाएंगे और आपका सोलह से दो बटे तीन परसेंट आपका ये दिख रहा है, तो सी ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो इस तरीके से हम इसको सोल्व कर सकते हैं। तो मेरे हिसाब से आपको अब दिक्कत नहीं आनी चाहिए और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट इसमें इस टाइप जो टाइप है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपको इसको अच्छी तरीके से समझना है और इस पर आपको प्रैक्टिस रखनी है। देखिए नेक्स्ट करके बताओ, नेक्स्ट बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, बताइए। इसमें आपको क्या दिया गया है कि 33 वस्तुओं का क्रय मूल्य कितना है भाई, एक्स है। 33 वस्तुओं का क्रय मूल्य कितना है, एक्स है, ठीक है, सॉरी 33 वस्तुओं का क्रय मूल्य एक्स वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर है। तो सेम जो लास्ट हमने किया था सेम वैसा ही टाइप है, यानी 33 वस्तुओं का क्रय मूल्य एक्स वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर है। अब एक्स वस्तुएं मतलब एक्स का मतलब क्या है यहाँ पर, तो we don't know कि यहाँ पर क्या है, वहां पर जो चीज है उसको एक्स मान लिया गया है कि भाई एक्स वस्तुएं थी, है ना। तो यदि 10% का लाभ हुआ, अभी हम लाभ फाइंड आउट कर रहे थे लास्ट क्वेश्चन तक, लेकिन यहां पर लाभ 10% दे रखा है, आपको ये निकालना है एक्स का मान कितना है, मतलब जो एक्स वस्तुएं हैं जिनका विक्रय मूल्य आपको दिया गया था उन एक्स वस्तुओं की संख्या कितनी है वो आपको फाइंड आउट करनी है। अब हम इसको कैसे फाइंड आउट करें, आपको एक चीज करनी है, आपको पता भी है ये कौन सा टाइप है, टू ए इक्वल टू ए बराबर थ्री बी है ना, जो मैंने लिखा था कि टू ए बराबर थ्री बी जो मैंने आपको बताया था सेम उसी टाइप का है। तो ए का मान बी के साथ वाला और बी का मान ए के साथ वाला, तो यहां पर क्रय मूल्य कितना है, एक्स है, तो विक्रय मूल्य कितना हो जाएगा आपका 33, ठीक है। क्रय मूल्य अगर एक्स है तो विक्रय मूल्य कितना हो जाएगा आपका 33। मैं ऐसा लिख सकता हूं, क्रय मूल्य बटे में विक्रय मूल्य। तो क्रय मूल्य कितना है आपका? एक्स, विक्रय मूल्य कितना है? तैतीस। यहाँ पर, यहाँ तक क्लियर है आपको? ठीक है। अब देखिए एक चीज मैं आपको बता देता हूं, यहीं पर ही बता दूं मैं आपको कि लाभ कितना हुआ है। लाभ कितना हुआ है आपको सर? दस परसेंट हुआ है। कितना हुआ है? दस परसेंट। दस परसेंट का मतलब कितना होता है? दस बटे सौ होता है। दस परसेंट का मतलब कितना होता है? दस बटे सौ होता है। हम क्या करेंगे, जीरो से जीरो को कैंसिल आउट कर देंगे, ठीक है। तो यहां पर आपका रहा कितना? एक बटे दस, ठीक है। अब एक चीज बताइए, जब भी लाभ होता है या हानि होती है, परसेंट में दिया हो गया होता है कि प्रतिशत लाभ कितना है, हम कहेंगे दस परसेंट है, दस बटे सौ हो गया, मतलब दस परसेंट का मतलब एक बटे दस हो गया। तो ये जो ऊपर वाली वैल्यू है ना, वो वो होती है जो हमें जिस चीज के बारे में जिक्र कर रहे हैं। जैसे मैं यहां पर जिक्र लाभ का कर रहा हूं तो ऊपर क्या लाभ रहेगा। लाभ किसके रेस्पेक्ट में निकाला जाता है? क्रय मूल्य के। किसके रेस्पेक्ट में? क्रय मूल्य के। तो नीचे जो दस है वो किसकी वैल्यू है? दस आपकी किसकी वैल्यू है? दस आपकी क्रय मूल्य की है। तो फिर विक्रय मूल्य कितना हो जाएगा? विक्रय मूल्य तो आप क्या करोगे, दस प्लस एक कितना आ जाएगा? ग्यारह। विक्रय मूल्य कितना हो जाएगा? ग्यारह, ठीक है। अब मैं क्या करूंगा कि विक्रय मूल्य यहां पर तैतीस दिख रहा है आपको सामने, क्रय मूल्य कितना दिख रहा है? एक्स दिख रहा है, और यही जो एक्स था इसका मान हमें निकालना है। आपको पता है विक्रय मूल्य ग्यारह था, यहां पर तैतीस है, तो मैं क्या कंपेयर करूंगा, ग्यारह बराबर तैतीस, यानी एक का मान कितना आ जाएगा? तीन आ जाएगा। एक का मान यहां पर कितना आ जाएगा? तीन आ जाएगा। तो क्रय मूल्य यहां पर कितना है? क्रय मूल्य हमारा कितना है? जब ग्यारह का मान तैतीस है, एक का मान तीन है, तो क्रय मूल्य कितना है? दस। तो दस का मान कितना आ जाएगा? तीन इंटू दस, तो कितना आ जाएगा आपका? तीस। यानी जो x है उसका मान कितना आ जाएगा? तीस। यानी x का मान कितना होगा? तीस होगा। इस तरीके से हम इसको फाइंड आउट कर सकते हैं, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं कि सारी चीजें आपको अच्छी तरीके से समझ में आ रही है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था, प्यारा क्वेश्चन था, थोड़े से लेवल का क्वेश्चन था, एग्जाम में आने लायक क्वेश्चन है, तो इसको आप ध्यान में रखोगे। अगर फिर भी कहीं कोई दिक्कत आती है आपको तो आप थोड़ा सा वीडियो पीछे जाओगे और दोबारा इसको ढंग से समझोगे कि हम किस टाइप से कर रहे हैं। जैसे यहाँ पर हो सकता है किसी को दिक्कत आ जाए, है ना। अगर कोई नया स्टूडेंट है, पहली बार अगर प्रिपरेशन कर रहा है, तो उसको यहाँ पर दिक्कत आ सकती है कि सर ने ये चीजें कैसे डिसाइड कर दी, ठीक है। तो उसके लिए मैं थोड़ा सा आपको एक चीज बता देता हूं। अगर मैं हानि की बात करूं, प्रतिशत हानि, है ना, फॉर्मूला बताता हूं। हानि की बात करूं तो हानि ऊपर लिखूंगा। हानि किस पर डिसाइड होती है? क्रय मूल्य पर। इनटू में क्या कर देंगे? सौ, ठीक है। इसी तरीके से मैं लाभ की अगर बात करूं तो लाभ किस पर डिसाइड होता है भाई? क्रय मूल्य पर। डिसाइड होने का मतलब है, किसी के ऊपर होने का मतलब ये होता है कि आप उसकी तुलना किसके रेस्पेक्ट में करते हो, यानी ये जो चीज है ना, इसका एग्जिस्टेंस, इसका अस्तित्व किसके कारण है? लाभ और हानि तभी पॉसिबल होती है जब आप चीज खरीदोगे, आप चोरी चकारी करोगे, किसी को उठा के लाओगे, तब आप प्रॉफिट लॉस नहीं फाइंड आउट कर पाओगे। आप सारे ऑलरेडी प्रॉफिट में हो तो लॉस में कभी हो ही नहीं सकते, है ना। अगर आप चीज को खरीद के लाते हो और फिर बाद में आप देखोगे उसको बेचोगे, अच्छा लाभ और हानि के लिए दो चीजें होना बहुत जरूरी है। क्या चीज होना जरूरी है अच्छी तरीके से समझ लेना। एक चीज तो ये, फर्स्ट थिंग तो ये कि आप उस चीज को खरीदोगे, मतलब लाभ हानि के लिए आपको उस चीज को खरीदना जरूरी है, ठीक है, पहली चीज ये। इसका मतलब ये हुआ कि हम हमारी लैंग्वेज में अगर बात करें, गणित की लैंग्वेज में अगर बात करें, तो हम ऐसा कह सकते हैं कि किसी भी चीज को अगर लाभ और हानि डिसाइड करना है तो उसका क्रय मूल्य होना जरूरी है, it means उसका खरीदना जरूरी है। सेकेंडरी जो, जो थिंग है वो ये है कि आप अगर खरीद के लाए हो तो उसको बेचना जरूरी है। इसका मतलब क्या हुआ, एक साइकिल कंप्लीट होना बहुत जरूरी है कि अगर हम खरीद के लाए तो उसको बेचेंगे। इस दौरान क्या होगा, हमें तीन यहाँ पर इफेक्ट होंगे हमारे साथ में, तीन परिवर्तन होंगे, तीन चेंजेस होंगे। वो चेंजेस क्या होंगे, पहला ये होगा या तो लाभ होगा या हानि होगी, या तीसरा क्या होगा, ना लाभ होगा ना हानि होगी। तीन चीजें होंगी। बस इसी तीन चीज के बारे में हम पूरे पूरे टॉपिक में डिस्कस करते रहते हैं, कभी कम करते हैं, कभी ज्यादा करते हैं, कभी क्रय मूल्य निकाल लेते हैं, कभी विक्रय मूल्य निकाल लेते हैं। तो घूम फिर के हमारे पास में पांच चीजें ज्ञात करने के लिए, ठीक है। जब बात डिस्काउंट टॉपिक की आएगी तो डिस्काउंट हमेशा कब होता है, आप कभी भी किसी जगह जाते हो तो डिस्काउंट या छूट कब मिलती है आपको? छूट जब मिलती है जब उसके ऊपर कुछ प्रिंटेड प्राइस हो। ऐसे नहीं है कि आपका जो दुकानदार है जो मन में आए वो भाव लगा देगा और फिर कहेगा अच्छा ऐसा है कि ये तो कपड़ा पांच हजार का था, चलो आपको पचास परसेंट छूट दिए, ढाई हजार ही दे दो, ठीक है, ऐसे नहीं हो सकता। अगर छूट देनी है तो उसके लिए प्रिंटेड प्राइस होना जरूरी है। इसका मतलब उस चीज का अंकित मूल्य होना जरूरी है। अंकित मूल्य पर छूट होगी, छूट के बाद में वो आपसे बेचेगा। और इसमें भी क्या होता है, अगर वो बेचता है तो दुकानदार के लिए वो विक्रय मूल्य, लेकिन आपके लिए कस्टमर के लिए हमेशा वो क्या रहता है, क्रय मूल्य रहता है। तो वहां पर भी हम तीन चार चीज के बारे में डिस्कस करते हैं। वहां पर दो नई टर्म निकल कर आती है, एक छूट आती है और दूसरी आपकी आती है अंकित मूल्य। तो कुल मिला के पूरे टॉपिक में पूरे टॉपिक में हम सात टर्म के बारे में जिक्र करते हैं, सात चीजों के बारे में जिक्र करते हैं। जब ये सात चीज हमें अच्छी, अच्छी तरीके से पता होती है तब जाके हम पूरे टॉपिक को अच्छी तरीके से समझ पाते हैं, ठीक है। तो यहां पर देखिए कि मैं कंपेयर किसके साथ में कर रहा हूं, दोनों का क्रय मूल्य के साथ में, कि अगर मेरे पास में क्रय मूल्य है तभी मेरा लाभ और हानि है, ठीक है। अब आप क्या करोगे, आपको परसेंट में दिया होता है, आपसे कोई भी कह दे कि भाई ऐसा करो जो हानि है वो दस परसेंट है, हानि कितनी है, दस परसेंट है, ठीक है। आपसे ऐसा बोल देगा कि जो लाभ है ना वो बीस परसेंट है। आपसे ऐसा भी कह सकता है कि जो हानि है वो सोलह सही दो बटे तीन परसेंट है। आपको ये भी बोल सकता है कि जो लाभ है वो ग्यारह सही एक बटा नौ परसेंट है। अब देखो इस टाइप के क्वेश्चन आए तो हमें कैसे करने हैं। हानि कितनी है? दस परसेंट। दस परसेंट का मतलब कितना होता है? दस परसेंट, दस किस पर? सौ पर। तो मैं इसको ऐसे भी तो लिख सकता हूँ एक बटा दस इन शॉर्ट में, या दस बटे सौ लिख सकते हो। अब भाई आप बच्चे तो हो नहीं, कंपटीशन का एग्जाम दे रहे हो तो आपको पता है परसेंट का मतलब क्या होता है, परसेंट सौ पर। तो बटे में जब परसेंट साइन हटाओगे तो आप कैसे समझोगे? अगर मैं कुछ नहीं लिखूंगा, आपको नहीं ये परसेंट लिखा हुआ है, अंडरस्टूड, आपको दिख नहीं रहा क्या। तो अब एक बात बताओ, जब मैंने दस लिख रखा है, दस से मैं कैसे समझूं ये दस परसेंट है? दस को तो मैं दस ही समझूंगा। तो इसके लिए आपको साइन लगाना पड़ेगा। अगर साइन भी नहीं लगाना चाहते, आप कहते नहीं हम साइन क्यों लगाएं, तो ना लगाओ, तब आपको बट्टे में कितना लिखना पड़ेगा? सौ लिखना पड़ेगा। तो इन चीजों को ध्यान में रखना है कि भाई दस में, दस परसेंट में और दस बटे सौ में क्या फर्क होता है, ये चीजें आपको पता होनी जरूरी है, ठीक है। तो हमने देखा कि दस परसेंट का मतलब एक बटा दस हो गया। उसके बाद में बीस परसेंट का मतलब कितना होता है? बीस परसेंट, बीस बटे सौ, यानी एक बटे कितना हो जाता है? पांच, ठीक है। आप यहां पर देखिए सोलह से ही दो बटे तीन परसेंट मैं आपको परसेंटेज में बता चुका हूं। सोलह से ही दो बटे तीन परसेंट का मतलब कितना होता है? अड़तालीस दो पचास बटे तीन परसेंट, यानी पचास बटे तीन सौ, यानी एक बटे छह। ये किसका मान होता है? एक बटे छह का। ग्यारह से एक बटे नौ परसेंट का मतलब कितना होता है? निन्यानवे और एक सौ, सौ बटे सौ बटे नौ परसेंट, यानी सौ बटे नौ सौ। इसका मतलब ये किसकी वैल्यू होती है? एक बटे नौ की वैल्यू होती है। जो सारी चीजें मैं आपको ऑलरेडी परसेंटेज में एक्सप्लेन कर चुका हूं, ठीक है। अब देखो, अब यहां पर मेन चीज क्या निकल कर आती है हमारे सामने। मैंने चार चीजें आपके सामने लिख रखी है। मैंने आपको क्या कहा था कि लाभ और हानि, ठीक है। मैं दोबारा देखो, मैं फिर से आपको ये चीजें बता देता हूं, और ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। यानी इस पूरी स्लाइड में अगर आपको कोई दिक्कत आती है पूरे इसमें प्रॉफिट लॉस में, और अगर पूरी स्लाइड में जो मैंने चीजें बताई है और जो मैं बता रहा हूं, अगर आप उसको अच्छी तरीके से सुन रहे हो तो आपको कभी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, आपको इतने अच्छे से पूरा स्ट्रॉन्ग हो जाएगा टॉपिक। मैंने क्या बताया था, लाभ और हानि ओनली इफेक्ट है। अफेक्ट कब कब होता है, इसके लिए दो चीजें जरूरी होती है किसी भी चीज के लिए, चाहे आप नॉर्मल अपनी लाइफ की बात कर लो कि हमारे में अगर परिवर्तन चाहिए तो हमें पता होना चाहिए कि आज हम क्या हैं और आने वाले टाइम में हम क्या होंगे, तब इस दौरान कुछ ना कुछ हमारे साथ में कुछ परिवर्तन होंगे। वही परिवर्तन हम डेली लाइफ में जो होते हैं वही परिवर्तन तो यहाँ पढ़ रहे हैं। तो हमने देखा लाभ और हानि, ये लाभ और हानि हमेशा कब होते हैं? जैसे आज हमारे में कुछ परिवर्तन हो रहे हैं तो परिवर्तन कैसे पता चलेंगे? जब हम देखेंगे हमारी इनिशियल स्टेज कितनी थी, हमारे कुछ साल पहले हम क्या थे, है ना, तो हम पहले से डिस्कस कर, मतलब पहले वाली चीजें उसके साथ में हम कंपेयर कर रहे हैं, तभी तो हम उस चीज को परिवर्तन को फाइंड आउट कर रहे हैं। तो उसी तरीके से लाभ और हानि भी पहले वाली चीज के साथ में तुलना होती है, उनकी उन्हीं के साथ में कंपेयर होते हैं। वो पहले वाली चीज क्या होती है, खरीदना होता है किसी भी चीज को, क्रय मूल्य होता है, ठीक है। तो आपको चीज समझ में आई कि क्रय मूल्य से जब मैं विक्रय मूल्य जाता हूं तो मेरे साथ में दो चेंज होते हैं, एक तो क्या होता है लाभ होता है या क्या होता है हानि होती है, और तीसरा ना लाभ ना हानि होती है, ठीक है। इसके बाद में देखो ये दो चेंज आपके। एक चीज बताओ कि जब मैं यहां पर देखूं क्रय मूल्य, क्रय मूल्य और लाभ, फिर विक्रय मूल्य, क्रय मूल्य हानि और विक्रय मूल्य, मतलब मेरे पास में दो रास्ते हैं और दो रास्तों में तीन चीज आती है। तीन चीज में जब दो चीज पता होती है तो हमेशा तीसरी चीज को हम निकाल सकते हैं, ठीक है। कैसे? लाभ और विक्रय मूल्य हो क्रय मूल्य निकाल सकता हूं, लाभ और हानि हो तो क्रय मूल्य निकाल सकता हूं, क्रय मूल्य विक्रय मूल्य हो तो लाभ निकाल सकता हूं, हानि निकाल सकता हूं, क्रय मूल्य हानि हो, क्रय मूल्य लाभ हो तो मैं क्या निकाल सकता हूं, विक्रय मूल्य निकाल सकता हूं। मतलब तीन टर्म दी गई है, उनमें से कोई दो मुझे मिल जाए तो मैं तीसरी को निकाल सकता हूं। इसी तरीके से यहां पर देखिए, आपको यहां पर मेरे पास में सारा डेटा मुझे मिला हुआ है। कैसे? हानि, बात किसकी हो रही है? हानि की। मैंने आपको बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में चीजें बताई है कि जिस चीज के बारे में हम जिक्र करते हैं ना वो चीज हमेशा ऊपर रहती है, हमेशा ऊपर रहती है। जिक्र किसका हो रहा है? हानि का। हानि कहाँ रहेगी? ऊपर। ये लो, हानि का मान कितना है? एक। यहां पर जिक्र किसका हो रहा है? लाभ का, तो ऊपर कौन रहेगा? लाभ, ठीक है। यहां जिक्र किसका हो रहा है? हानि का। हानि कहाँ रहेगी? ऊपर। यहां जिक्र किसका हो रहा है? लाभ का। लाभ कहाँ रहेगा? ऊपर, ठीक। लाभ और हानि हमेशा किसके साथ में कंपेयर होते हैं? आपको सर क्रय मूल्य के साथ में, तो वेरी गुड, कितना हो गया? दस। यहां पर किसके साथ में? क्रय मूल्य में, ठीक है। तो सारे लाभ और हानि हमेशा क्रय मूल्य पर होता है। इसका मतलब नीचे जो चीज होती है वो कंपेरेबल पार्ट होता है, यानी जिसके साथ में तुलना होती है वो पार्ट नीचे लिखा जाता है। तो तुलना हमेशा लाभ और हानि क्रय मूल्य के साथ में होती है, तो ऑलवेज सीपी नीचे ही कंसिडर होगा, ठीक है। तो हमने ये देखा मुझे हानि और क्रय मूल्य मिल रहा है, क्रय मूल्य और लाभ मिल रहा है, क्रय मूल्य हानि, क्रय मूल्य लाभ, सारी चीजें मुझे मिल रही है। तो मेरे लिए कुछ भी मुश्किल नहीं है फाइंड आउट करना, मैं इजीली सारी चीजें निकाल सकता हूं। कैसे? अगर मुझे इस केस में कोई कह दे कि भाई साहब आप विक्रय मूल्य निकाल कर बताओ, इस केस में भी विक्रय मूल्य मुझसे पूछा जा सकता है, इस केस में भी विक्रय मूल्य मुझसे पूछा जा सकता है, और इसमें भी पूछा जा सकता है, है ना। जितने भी एग्जाम्पल है, नॉर्मल एग्जाम्पल लेके मैंने आपको समझा रहा हूं, फ्रैक्शन में भी लेके समझा रहा हूं कैसे कन्वर्ट करना है, उसको भी कैसे कंसिडर करना है। बस फर्क क्या है, आप लोग इनको देख के तो बहुत इजी लगता है आपको, ये चीज देख के आप घबरा जाते हो। क्यों? क्योंकि देखो ये इसमें बहुत सारी चीजें हैं, टेढ़ा मेढ़ा लिखा हुआ है, तो आपको बड़ी दिक्कत होती है। तो आप कुछ यहाँ पर देखिए कि ये चीज और इस चीज में इनका रिजल्ट भी जैसे फ्रैक्शन में आ रहा है तो इनका भी फ्रैक्शन में आ रहा है, ठीक है, कोई अंतर नहीं है इनमें। बस आपको थोड़ा सा कॉन्फिडेंस का सवाल होता है यहाँ पर, क्योंकि हमें अच्छी तरीके से क्लियर नहीं होती, बेसिक चीजें हमें पता नहीं होती, तब हम थोड़ा देख के उनको घबरा जाते हैं। आप देखिए जब क्रय क्रय मूल्य और हानि है, ठीक है, इसका मतलब क्या है, नॉर्मल लैंग्वेज में समझे, क्रय मूल्य का मतलब है मैंने चीज खरीदी और फिर मुझे नुकसान हो रहा है। इसका मतलब क्या हुआ कि विक्रय मूल्य भाई खरीदी और मैं नुकसान भी ले रहा हूं, तो नुकसान कब होगा, जब आप बेचोगे तब। इसका मतलब जो बिकने के बाद में जो रेट मिलेगी वो आपको कम मिलेगी। कितनी कम मिलेगी, जितनी हानि होगी। इसका मतलब विक्रय मूल्य हमेशा हानि के केस में क्रय मूल्य से छोटा होता है, और कितना छोटा होता है, जितनी हानि होती है। तो 10 में से एक घट जाएगा तो विक्रय मूल्य आपका कितना रहेगा, 9 रहेगा। ठीक है, is that clear. आगे देखते हैं विक्रय मूल्य। यहां पर हम बात करते हैं विक्रय मूल्य किस केस में, लाभ के केस में। लाभ अगर होता है तो हमें ज्यादा मिलता है। ठीक है, ज्यादा मिलता है का मतलब क्या है, बेचना। बेचने का मतलब क्या है आपका कि विक्रय मूल्य से। तो विक्रय मूल्य ज्यादा होता है किससे, क्रय मूल्य से। कितना ज्यादा होता है, जितना लाभ होता है। क्रय मूल्य कितना है भाई 5, लाभ कितना है भाई 1, तो कुल मिला के विक्रय मूल्य कितना हो जाएगा हमारा, 6 हो जाएगा। ठीक है, इसी तरीके से मैं इस केस में बात करूं, हानि है तो विक्रय मूल्य तो छोटा होता है, सिंपल सी बात है, 6 माइनस से कितना आ जाएगा, 5 आ जाएगा। यहां देखिए लाभ हो रहा है तो लाभ में विक्रय मूल्य बड़ा होता है, 9 प्लस एक कितना हो जाएगा, 10 हो जाएगा। ठीक है, मैं सारी बेसिक चीजें आपको इस स्लाइड में मैंने कंप्लीट करवा दी है, किसी को कोई दिक्कत हो तो फिर देख लेना इसको। फिर देखिए, यदि 18 वस्तुओं का क्रय मूल्य 15 वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर हो। देखिए एक चीज हमें, ये लाइन हम पढ़ते आ रहे हैं और आगे हो सकता है इसमें और करेक्शन होके क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं, तो ये चीज जो ही पढ़ो ना, पढ़ते ही आपके दिमाग में आ जाना चाहिए कि हमें क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य तो एटलीस्ट पता होना ही चाहिए। कैसे, 18 वस्तुओं का क्रय मूल्य 15 वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर है, तो ये बात 2a बराबर 3b वाला हो गया कुछ केस। तो क्रय मूल्य का मान विक्रय मूल्य के साथ में साथ वाला और विक्रय मूल्य का मान क्रय मूल्य के साथ वाला। तो क्रय मूल्य कितना आपका 15, विक्रय मूल्य कितना आपका 18। ठीक है, मैं इसको पांच अनुपात छह लिख सकता हूं, देख कट रहा है ना 3 से, तो पांच अनुपात छह। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब क्या है कि 5 में चीज खरीदी, बेच कितने में दी, 6 में, फायदा कितने का हो रहा है, 1 का। बस सारी चीजें हमने यहां तक क्लियर कर ली। क्यों? क्योंकि मैं आपको बता चुका हूं कि हमेशा क्रय मूल्य विक्रय मूल्य हमारे पास में होते हैं तो हम लाभ और हानि डिसाइड अक्सर कर लिया करते हैं। तो हमने देखा 5 में खरीदी, 6 में बेची, तो 1 का फायदा हुआ। ठीक है, अब देखो इस तरह के मतलब यही कंडीशन वाले, इस तरह के मतलब यही कंडीशन वाला अगर ये सेम कंडीशन आपकी रहे तब 600 रुपए के खरीद मूल्य पर, मतलब ये हुआ कि अगर क्रय मूल्य जैसे मतलब इस, इस तरीके से जो क्रय मूल्य आ रहा है और उसी क्रय मूल्य के हिसाब से मैं 600 रुपए में कुछ चीजें खरीद रहा हूं तो विक्रेता को कितने रुपए का लाभ होगा। इसका मतलब क्या हुआ कि अगर 600 रुपए, अगर 5 बराबर कितना कर दूं मैं 600 रुपए, यहां पर क्रय मूल्य की तुलना करवा रहा है, तो अगर मैं 5 बराबर क्या कर दूं 600 रुपए, तो पांच बराबर क्या कर दूं, छह सौ रुपए। तो एक का मान कितना आ जाएगा, छह सौ बटे पांच, कितना आ जाएगा, एक सौ बीस, ठीक है, एक सौ बीस। तो आपसे क्या पूछा है, कितने रुपए का लाभ होगा। हमें लाभ यहां पर एक हो रहा है, कब, जब क्रय मूल्य पांच हो तो लाभ एक होगा, लेकिन क्रय मूल्य पांच थोड़ी है, क्रय मूल्य कितना है आपका, छह सौ रुपए। तो पांच बराबर छह सौ, तो एक का मान कितना आ जाएगा, एक सौ बीस। It means C option is the right answer. आपका जो सही उत्तर है वो कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, सी ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। तो मेरे हिसाब से आपको इनमें कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। अब देखिए आगे वाला क्वेश्चन बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। इस पूरे वीडियो में हम काफी ऐसे नए नए कंसेप्ट पढ़ने वाले हैं, नए नए टाइप के क्वेश्चंस करने वाले हैं। कोई दुकानदार साठ किताबें बेचता है, समझना बात को, कोई दुकानदार वो साठ किताब बेच देता है और बीस किताबों के क्रय मूल्य के बराबर लाभ कमाता है। कितने के बराबर, बीस किताबों के क्रय मूल्य के बराबर लाभ कमाता है। तो उसका लाभ प्रतिशत क्या होगा, उसका लाभ प्रतिशत क्या होगा, ये चीज आपको बतानी है, ठीक है। तो एक चीज बताओ कि अगर कोई आदमी, अगर कोई आदमी साठ किताबें बेचता है, मैं ऐसा मान लेता हूं कि वो आदमी अगर साठ किताबें अगर बेचता है तो साठ किताबें उसने खरीदी भी होगी, है ना, खरीदी है तभी तो उसने बेची है, है ना। तो मैं ऐसा कह सकता हूं कि साठ किताबों का कुछ न कुछ क्रय मूल्य होगा, ठीक है। अच्छा पहले आप ये देख लो, कमा क्या रहा है वो, लाभ कमा रहा है। आपने देखा लाभ भी आ रहा है इसमें, ठीक है। जो जो कंडीशन है वो लिख लेना आप, और एग्जाम में लिखना नहीं है, एग्जाम में अभी मैं समझा रहा हूं इसलिए आपको बता रहा हूं कि टाइप किस टाइप का है। बेचता है, इसका मतलब यहां पर क्या है, विक्रय मूल्य भी, क्रय मूल्य के बराबर है, इसका मतलब क्या है, क्रय मूल्य। अगर ये ना भी बोलता ना क्रय मूल्य का, तभी भी क्या होता, तभी भी हम क्रय मूल्य तो कंसीडर करते। क्यों करते उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। देखो, और नहीं तो आगे वाला क्वेश्चन देख लो, आपको पीछे वाला भी अच्छी तरीके से समझ में आ जाएगा। मैं इसके बारे में पूरा बता देता हूं। यहां पर भी देखिए, तैंतीस मीटर कपड़ा बेचने पर, तैंतीस मीटर कपड़ा बेचने पर, एक व्यापारी है वो कपड़ा बेचता है, बेचने पर इसका मतलब विक्रय मूल्य की बात हो रही है, ठीक है। बेचने पर ग्यारह मीटर कपड़े के विक्रय मूल्य के बराबर, ठीक है, लाभ होता है। तो यहां पर फिर जिक्र किसका हुआ है, लाभ का हुआ है, ठीक है। अब आपको भी सर पीछे वाले क्वेश्चन में, इसमें तो विक्रय मूल्य और लाभ दो ही टर्म है, और इसमें तो आपने विक्रय मूल्य, क्रय मूल्य और लाभ तीनों बता दिए, तीनों में अंतर है। मैंने आपको एक चीज यहां पर यह बताई थी कि ये चलो क्रय मूल्य इसने लग बाई चांस दे दिया, ठीक है, अगर ये नहीं भी देता ना तो हम कंसिडर करते, हंड्रेड एंड वन परसेंट करते। क्यों करते, जरा इस क्वेश्चन को पढ़ लेते हैं, इसको पहले सोल्व कर लेते हैं, उसके अकॉर्डिंग फिर हम देखेंगे, मैं आपको बताऊंगा।
33 मीटर कपड़ा बेचने पर एक व्यापारी ने 11 मीटर कपड़े के विक्रय मूल्य के बराबर लाभ कमाया। अब आपके एक दिमाग में आने चाहिए, आपने बहुत जगह इसके सॉल्यूशन देखे होंगे, बहुत वीडियो देखे होंगे, जगह जगह अलग अलग टीचर से आपने पढ़े होंगे, लेकिन आपने मुझे ये विश्वास है इस चीज का कि आप में से एक परसेंट या 0.5% लोगों को पता होगा कि क्यों होता है, क्यों हम लेते हैं, बाकी लोगों को पता ही नहीं है क्यों करते हैं, किससे करते हैं, इसका रीजन क्या होता है। मैं आपको बताता हूं। मैंने अभी आपको बताया था कि आप लाभ और हानि कभी भी डिसाइड करते हो तो आप ऐसे मर्जी के अकॉर्डिंग कर लेते हो क्या? आपको खरीदना जरूरी होता है। क्या जरूरी होता है? खरीदना। It means उसका क्रय मूल्य पता होना जरूरी होता है, इसलिए हम क्रय मूल्य लेते हैं। हम विक्रय मूल्य जैसे दिया हुआ है, विक्रय मूल्य और लाभ दिया हुआ है, फिर क्रय मूल्य क्यों ले लेते हैं जबरदस्ती, बार बार क्यों क्रय मूल्य की बात करते हैं, इसमें क्रय मूल्य कहां से आ जाएगा? मैं बेसिक मेथड की बात करूं तो उसमें हम क्रय मूल्य कंसिडर करते हैं, वो कहां से लेके आते हैं, कैसे करते हैं, तो उस चीज के बारे में हमें नहीं पता होता। वो इसलिए करते हैं क्योंकि लाभ तो तब पता होता ना, लाभ तब हम निकाल पाएंगे जब हमारे पास में क्रय मूल्य होगा। जब क्रय मूल्य नहीं होगा तो हम कैसे उसको डिसाइड करेंगे? तब हम ऐसा बोलते हैं, कैसा बोलते हैं कि 33 मीटर कपड़ा बेचने पर, तो व्यापारी बेचेगा तब ना जब वो 33 मीटर कपड़ा खरीद के भी लाया होगा, ठीक है। तो इसका मतलब उसने क्रय मूल्य भी पहले 33 मीटर कपड़े का पता होना जरूरी है, फिर बाद में उसने 11 मीटर कपड़े के विक्रय मूल्य के बराबर लाभ कमाया। अब इसको करेंगे कैसे? बात यहां पर विक्रय मूल्य, लाभ और क्रय मूल्य तीन की हो रही है। तो जब ये बात विक्रय मूल्य की आती है तो हम विक्रय मूल्य निकाल लेते हैं। कैसे? विक्रय मूल्य लाभ के केस में क्रय मूल्य से बड़ा होता है। कितना बड़ा होता है? जितना लाभ होता है, ठीक है, ये चीज आपको पता है। अब यहां पर देखो विक्रय मूल्य, अब विक्रय मूल्य यहां पर यह बोला है कि 33 मीटर कपड़ा बेचने पर, तो मैं ऐसा बोल देता हूं 33 मीटर कपड़े को मैं 33 आइटम ही पढ़ लेता हूं। मैं ऐसा बोल देता हूं 33 का विक्रय मूल्य, सेलिंग प्राइस एसपी, ठीक है। तो एसपी से कोई एलर्जी नहीं होनी चाहिए आपको, एसपी का सेलिंग प्राइस मैं बता चुका हूं, सेलिंग प्राइस का मतलब आपका विक्रय मूल्य होता है, ठीक है। तो 33 मीटर विक्रय मूल्य मतलब किसका? 33 मीटर का। तो 33 इंटू एसपी बराबर क्या होगा? तो 33 का क्रय मूल्य भी तो होगा, तो 33 इंटू सीपी, 33 इंटू सीपी प्लस लाभ किसके बराबर? लाभ भी हो रहा है तो यहां लाभ में कुछ भी हो वो लिखूंगा, ठीक है, लेकिन कुछ भी की जगह क्या होगा यहां पर लाभ आपका, क्या लाभ होना चाहिए? लाभ क्या होना चाहिए? 11 मीटर कपड़े के विक्रय मूल्य के बराबर। तो यहां पर 11 मीटर को भी मैं 11 आइटम पढ़ सकता हूं, तो मैं यहां पर लिख सकता हूं 11 इंटू विक्रय मूल्य, it means 11 SP, ऐसा लिख सकता हूं, ठीक है। अब देखो आप इस चीज को हम कैसे करेंगे।
तैतीस एसपी इस साइड में एसपी, ये एसपी इस साइड में आ गया है ना, तो ये क्या बन गया, तैतीस एसपी माइनस ग्यारह एसपी इक्वल्स टू तैतीस सीपी। ठीक है, यहां पर क्या हो गया, बाईस एसपी, इसको मैं क्या लिख सकता हूं, बाईस इंटू विक्रय मूल्य बराबर तैतीस इंटू सीपी को मैं क्या लिख दूं, क्रय मूल्य। इसका मतलब क्या हुआ कि मैंने चीज को विक्रय मूल्य का मान तो क्रय मूल्य के साथ वाला और क्रय मूल्य का मान विक्रय मूल्य के साथ वाला, देखो सेम वही प्रोसेस बन गया। मैं बार बार आपसे कह रहा हूं कि इस टाइप का मेथड मैथ में बहुत इंपॉर्टेंट है, जगह जगह आपको ये चीज देखने को मिलेगी। इसका मतलब 22 में खरीदी क्रय मूल्य और अगर विक्रय मूल्य का मैं अनुपात लेता हूं तब मुझे पता चलता है कि ये चीज कितने में खरीदी, 22 में, और बेच कितने में दी, 33 में, तो 22 बटे तैतीस। मैंने ये देखा कि 22 में खरीद कर 33 में बेची, इस दौरान मैंने 11 का फायदा कमाया। तो प्रतिशत जो लाभ है, प्रतिशत लाभ कितना हुआ, 11 का, कितने पर, 22 पर, इंटू क्या हो गया, 100। तब मुझे पता चला कि परसेंटेज प्रॉफिट है वो कितना हो रहा है, 50%, यानी सी ऑप्शन आपका सही उत्तर होगा। ठीक है, तो इस तरीके से हम सोल्व कर सकते हैं। फिर देखो इसका हम दूसरा तरीका मैं आपको बताता हूं। आपको क्या दिया कि 33 मीटर कपड़ा बेचने पर एक व्यापारी ने 11 मीटर कपड़े के विक्रय मूल्य के बराबर लाभ कमाया। 33 मीटर कपड़ा कपड़ा बेचने पर लाभ किसके बराबर कमाया, 11 मीटर कपड़े के विक्रय मूल्य के बराबर, कपड़े के विक्रय मूल्य के बराबर। एक चीज बताओ बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में, मैं ऐसा कर लेता हूं कि 33 मीटर कपड़ा बेचने पर, तो 33 मीटर जो कपड़ा था ना उसकी रेट एक मीटर की एक रुपए, तो 33 मीटर की 33 रुपए। ठीक है, समझना बात को। 33 मीटर कपड़ा बेचने पर, तो मैं ऐसा मान लेता हूं व्यापारी ने 33 मीटर कपड़ा जब बेचा तो एक मीटर एक रुपए का, तो 33 मीटर कितने का बेच दिया, 33 रुपए का। अब लाभ भी कमाया, लाभ किसके बराबर, 11 मीटर कपड़े के विक्रय मूल्य के बराबर। तो जब विक्रय मूल्य एक मीटर कपड़े का एक रुपए, तो 11 मीटर का 11, विक्रय मूल्य और लाभ दोनों मिल गए, तो हमें क्या निकाल लेते हैं, क्रय मूल्य। क्रय मूल्य लाभ के केस में विक्रय मूल्य से छोटा होता है, कितना छोटा होता है, जितना लाभ होता है, तो कितना हो गया 22। यहां पर हम परसेंटेज प्रॉफिट अगर निकालेंगे तो ग्यारह बट्टे बाईस इंटू क्या कर देंगे 100, तो यहां पर भी कितना निकल कर आ जाता है, 50% हमारा सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, तो आपके पास में दूसरा तरीका भी है करने का और बहुत ही आसान है, लेकिन ये तब कर पाओगे जब आपको पीछे वाली चीजें सारी पता होगी। अब आ जाओ इस पर, एक दुकानदार 60 किताबें बेचता है तथा 20 किताबों के क्रय मूल्य के बराबर लाभ कमाता है, तो उसका प्रतिशत लाभ क्या होगा? कैसे? आपको पता है लाभ कमा रहा है और विक्रय मूल्य जो है वो लाभ के केस में क्या होता है, क्रय मूल्य और प्लस में आपका क्या होता है, लाभ होता है। ठीक है, तो 60 किताबें बेचता है तो 60 का विक्रय मूल्य, 60 का विक्रय मूल्य, यानी मैं इसको ऐसा लिख सकता हूं, मैं ऐसा लिख सकता हूं 60 इंटू विक्रय मूल्य बराबर 60 का क्रय मूल्य भी तो होगा, तो 60 इंटू क्रय मूल्य प्लस लाभ कमाता है 20 किताबों के क्रय मूल्य के बराबर, तो 20 इंटू मैं क्या लिख सकता हूं, क्रय मूल्य यहां पर लिख सकता हूं। ठीक है, अब हम यहां पर देखो कि इस साइड में क्या हो गया, 60 इंटू विक्रय मूल्य, यहां क्या आ जाएगा 60 और क्रय मूल्य क्रय मूल्य जुड़ जाएंगे तो 80 इंटू क्या हो गया, क्रय मूल्य। आप यहां पर देखिए कि चीज खरीदी कितने में आपने खरीदी 60 में, बेची कितने में, 80 में। जो क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य उसके बीच में अगर मैं अनुपात की बात करूं तो 60 में आपने खरीदी, बेची कितने में, 80 में। फायदा कितने का कमा लिया, 20 का कमा लिया। जो बेनिफिट है वो कितने का कमाया, 20 का, और 20 का किस पर, 60 पर। तो परसेंटेज प्रॉफिट आपको हो रहा है कितना, 20 का, और कितने पर, 60 पर, इंटू क्या कर दोगे, 100। तो यहां पर एक बटे तीन इंटू सौ यानी तैतीस सही एक बटा तीन परसेंट आपका सही उत्तर आ जाएगा। कितना आ जाएगा इसमें, तैतीस से एक बटा तीन परसेंट आपका सही उत्तर आएगा। तो इस तरीके से आप क्वेश्चंस को कर सकते हैं। ठीक है, सेम हमने जो इससे पहले क्वेश्चन किया था उसी की तरह ही है। अब बताओ नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा। ये भी काफी अच्छा क्वेश्चन है और नया पैटर्न है ये, तो जल्दी से बताओ। और व्यापारी है, व्यापारी अपने विक्रय मूल्य पर 25% लाभ की गणना करता है। तो ये दिमाग में आते ही अपना माथा ठनकना चाहिए कि व्यापारी विक्रय मूल्य पर कब से करने लग गया लाभ की गणना, जबकि लाभ की गणना होती किस पर है, क्रय मूल्य पर। कोई दिक्कत नहीं, आगे बढ़ते हैं। गड़बड़ तो यहां पर कर दी इसने, हमारे दिमाग में ऐसा आ सकता है क्वेश्चन गलत है। आगे बढ़ते हैं, उसका वास्तविक लाभ प्रतिशत क्या है। अब क्वेश्चन एकदम सही है क्योंकि हमें पता है कि व्यापारी गलती कर चुका, अब वो गलती को सुधार रहा है, वो चाहता है कि वास्तविक लाभ प्रतिशत हमें बताओ। तो आपको किस तरह इसको कैसे निकालें, तो आपको पता है लाभ कभी भी विक्रय मूल्य पर नहीं निकाला जा सकता, कभी भी नहीं निकाला जा सकता। तो आपको पता है यहां पर इसने बोला है लाभ कितना, 25%। मैं ऐसा बोल दूं 25% का मान एक बटे चार होता है, ठीक है, आपको ये पता है कि ये वो लाभ है जो विक्रय मूल्य पर निकाला गया है, तो लाभ तो क्रय मूल्य पर निकलता है। इसका मतलब यहां पर अब क्रय मूल्य नहीं है, नीचे नीचे कौन रहेगा? विक्रय मूल्य रहेगा। नीचे कौन रहेगा? विक्रय मूल्य। तो ऊपर कौन रहेगा? लाभ की बात है तो लाभ रहेगा। ठीक है, अब बात क्या हो रही है? वास्तविक लाभ की हो रही है। वास्तविक लाभ हमेशा किस पर निकाला जाता है? क्रय मूल्य पर। वास्तविक लाभ किस पर निकाला जाता है? वास्तविक लाभ किस पर निकाला जाता है? क्रय मूल्य पर। क्रय मूल्य हम कैसे निकालेंगे? क्रय मूल्य कैसे निकालेंगे कि जब विक्रय मूल्य का केस होता है और लाभ होता है तो हम विक्रय मूल्य में से लाभ को घटा देते हैं। तो हमें पता चला विक्रय मूल्य कितना है? चार। चार में से एक को घटाया तो क्रय मूल्य कितना मिल गया? तीन। तो वास्तविक लाभ हम कैसे निकालेंगे? तो हम क्या बोलेंगे? लाभ बटे क्या होना चाहिए? क्रय मूल्य, और इंटू क्या होना चाहिए? सौ। तो लाभ कितना आपका? एक, क्रय मूल्य कितना है? तीन, इंटू क्या कर देंगे? सौ। तो हमारा आंसर क्या होगा? तैतीस ही एक बटे तीन परसेंट, यानी सी ऑप्शन हमारा सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से हम इनको कर सकते हैं। आपको पता है जैसा बोला गया है इसमें हम उसके अकॉर्डिंग ही चल रहे हैं। यहां पर बोला वास्तविक लाभ, तो हमारे दिमाग में आना चाहिए हमारे पास में काम क्या है, करना क्या है, तो वास्तविक लाभ निकालना है। तो वास्तविक लाभ तो एक्चुअली में वही लाभ होता है जो क्रय मूल्य पे कंसिडर किया जाता है। तो वास्तविक लाभ हमने यहाँ पर फाइंड आउट कर लिया। इसके लिए मुझे क्रय मूल्य चाहिए। अब क्रय मूल्य मैं कहाँ से लेके आऊँ, मुझे तो पता ही नहीं है। तो मैंने यहाँ पर देखा कि जो व्यापारी है वो अपनी सारी कैलकुलेशन किस पर कर रहा है? विक्रय मूल्य पर। इसका मतलब जो लाभ व्यापारी ने निकाला है ना, वो बट्टे में क्रय मूल्य नहीं है, बट्टे में विक्रय मूल्य। तो जब विक्रय मूल्य लाभ मिल गया तो मैं यहाँ से क्रय मूल्य निकाल लूंगा और इस क्रय मूल्य को नीचे रख के यहाँ से मैं वास्तविक लाभ निकाल के बता दूंगा। ठीक है, जैसे मान लो वो व्यापारी ऐसा है कि वो लाभ की गणना है ना, लाभ की गणना विक्रय मूल्य पर करता है। ठीक है, किस पर करता है? विक्रय मूल्य पर। और लाभ कितना बताता है वो आपको, वो बताता है आपको चौदह सही दो बटा सात परसेंट लाभ आपको बताता है। ठीक है, अब आपसे क्या पूछा गया है? देन फाइंड आउट, तो वास्तविक लाभ बताओ। ठीक है, वास्तविक लाभ, वास्तविक लाभ प्रतिशत आप बताओ। Then find out actual percentage profit. ठीक है, एक्चुअल क्या होगा? ये एक्चुअल में हाइपोथेटिकल है, या अब वो कैलकुलेशन जैसे भी अपनी कर रहे हैं वो अपनी कैलकुलेशन विक्रय मूल्य पर करके, या हो सकता है किसी को शो ऑफ करने की कोशिश कर रहा हो। अब आपसे ये पूछा गया है कि भाई वास्तविक जो लाभ प्रतिशत है वो क्या होगा। ये होते मेरे दिमाग में एक ही चीज आनी चाहिए कि वास्तविक तो तब आता है जब बटे में क्या हो, क्रय मूल्य, और इंटू क्या हो, सौ।
ये चीज हमें पता होनी चाहिए। हम मैथ्स तभी सोल्व कर पाते हैं जब हमें पता हो कि हमें करना क्या है, ठीक है। तो मुझे ये करना है, अब ये करने के लिए मुझे क्या क्या चाहिए, चलो वो बात कर लेते हैं। तो ये करने के लिए मुझे ये चीज चाहिए कि चौदह सी दो बटे सात परसेंट है ना, पहले तो मैं इसको लिख लेता हूँ। चौदह सी दो बटे सात परसेंट का मतलब एक बटे सात होता है, ठीक है। अब देखिए जिक्र किसका हो रहा है, लाभ का। मैंने आपको कहा कि मैथ्स में जहां कहीं भी जब भी जहां कहीं भी जिक्र होता है वो चीज हमेशा ऊपर रहती है, तो जिक्र लाभ का हो रहा है तो एक हमेशा ऊपर रहेगा। तो मैं यहाँ पर लिख सकता हूँ एक यहाँ होगा इंटू सौ है। अब मुझे क्रय मूल्य चाहिए, जो चीज यहाँ थी वो मैंने लिख दी, ठीक है। क्रय मूल्य कैसे निकलेगा, क्योंकि ये जो लाभ निकाला है ना इसकी गणना वो किस पर कर रहा है, विक्रय मूल्य पर। इसका मतलब नीचे वाली चीज क्या है, विक्रय मूल्य। और जब विक्रय मूल्य मिल गया तो मैं यहां से क्या निकाल सकता हूं, क्रय मूल्य। वो कैसे निकालूंगा कि विक्रय मूल्य में से मैं क्या घटा देता हूं, लाभ घटा देता हूं। तो विक्रय मूल्य सात है, एक घटाया कितना आ गया, छह। मैं बटे में छह लिखता हूं और एक बटे छह का मतलब सोलह सी दो बटे तीन परसेंट होता है। इस चीज को ध्यान में रखें, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, बहुत ही अच्छा कंसेप्ट है, ठीक है। फिर देखो जैसा कि आपको यहां पर दिया, कोई व्यक्ति अपनी हानि को विक्रय मूल्य पर इतनी अनुमानित करता है, तो हानि और लाभ विक्रय मूल्य पर तो नहीं होते, फिर भी अगर ये कर रहा है तो हम देख लेंगे कि 20% हानि का मतलब क्या होता है। हानि का मतलब 20% का एक बटे पांच, जिस चीज का जिक्र हो रहा है ऊपर रहेगी, हानि का जिक्र हो रहा है हानि ऊपर रहेगी। हानि होती क्रय मूल्य पर है, लेकिन ये बंदा किस पर कर रहा है, विक्रय मूल्य पर, तो बटे में क्या रहेगा, विक्रय मूल्य, ठीक है। अब आगे देख लेते हैं उसकी हानि प्रतिशत क्या होगी। अब आपको सर यहाँ तो वास्तविक लिखा ही नहीं, लेकिन मैं एक चीज बता दूं, यहाँ पर यह भी तो नहीं लिखा कि ये किसी और पर कर रहा है। हानि प्रतिशत या वास्तविक हानि प्रतिशत का मतलब है कि हमेशा किस पर कंसिडर होती है, क्रय मूल्य पर। तो इसका मतलब यहाँ पर ये किस चीज को फाइंड आउट करने की कोशिश कर रहा है, हानि अपॉन क्या हो जाएगा, क्रय मूल्य, और इंटू क्या कर देंगे सौ। हानि है कितनी आपकी, एक, क्रय मूल्य आपका कितना है, अब क्रय मूल्य तो नहीं पता, तो हानि के केस में क्रय मूल्य क्या होता है, क्रय मूल्य क्या होता है, हानि के केस में ज्यादा होता है। मतलब हानि तब होती है ना जब हमें मिलता कम है, हमें खरीद ज्यादा में रखा है, इसका मतलब ये आपस में जुड़ जाएंगे, तो पांच और एक कितना हो जाएगा, छह, तो बट्टे में यहाँ पर मैं क्या कर देता हूँ, छह इंटू क्या कर देता हूँ, सौ। तो यहाँ पर कितना निकल कर आएगा, सोलह सही दो बटे तीन परसेंट का मतलब है अड़तालीस दो कितना है, पचास, यानी पचास बटे तीन परसेंट, यानी ऑप्शन सी आपका सही उत्तर हो जाएगा। तो इस तरीके से आप इन क्वेश्चंस को कर सकते हो। अब बताओ नेक्स्ट क्वेश्चन आप इसको कैसे करोगे।
इसमें आपको क्या लिखा हुआ है कि एक वस्तु को 170 रुपए में बेचने पर, देखो मैथ्स तभी आप कर पाओगे जब आपको डेली लाइफ में जैसे चीज महसूस करते हो ना वैसे इनको महसूस करना सीखो। 170 रुपए में बेचने पर, तो इस दौरान प्रोसेस हो क्या रहा है, देखो मैंने आपको एक ही चीज बता रखी है कि प्रोसेस दो तीन टाइप के होते हैं, या तो खरीदना होता है या बेचना होता है। तो खरीदना है क्रय मूल्य, बेचना है विक्रय मूल्य। खरीदने का जिक्र हो तो क्रय मूल्य, बेचने का जिक्र हो तो विक्रय मूल्य। इस दौरान दो ही चेंज होते हैं, या तो प्रॉफिट होता है या क्या होता है लॉस होता है, बस काम खत्म। ठीक है, अब ये सारे, अब एक चीज बताओ कि जब भी प्रॉफिट लॉस की बात हो तो हमेशा किसमें दिए होते हैं, परसेंटेज में। परसेंटेज का जिक्र है तो हम बात किसको कर लेते हैं, 100 को ध्यान में रख के कर लेते हैं, बहुत ही आसान क्वेश्चन हो जाते हैं। ठीक है, अब देखो मैं आपको कई टाइप से यहाँ पर करवाऊंगा। 170 रुपए में बेचने पर दुकानदार को 15% की हानि होती है, तो इसमें कोई नई बात तो है नहीं, बेचेगा तो या तो लाभ होगा या हानि होगी। ठीक है, अब ये वही चीज है कि हम जैसे कई बार किसी भी चीज को खरीदते बेचते हैं तब हम हमारे अकॉर्डिंग कुछ कल्पनाएं करते हैं, ठीक है, इमेजिन करते हैं। सेम यहाँ पर भी वही इमेजिनेशन हो रहा है कि उससे 20% लाभ पाने के लिए उस वस्तु को कितने रुपए में बेचना होगा। ये बड़ा कमजोर व्यापारी है, तो ये क्या करता है, इस टाइप से सोचता है कि मैं कोई 170 रुपए में बेच दी, उसको नुकसान हो गया। अब बैठा बैठा कल्पना कर रहा है अगर मुझे 20% चाहिए होते तो मैं कितने में इसको खरीदूं, या सॉरी कितने में इसको बेचूं। ठीक है, अब ये बैठा बैठा इसी इन्हीं चीजों को सोच रहा है। अब वापस वही पूछ रहा है कितने में बेचना चाहिए। एक बार इसने बेच दिया, दोबारा ये बेचना चाहता है, इसका मतलब जब एक बार बेच दिया तो भाई साहब आप विक्रय मूल्य दे चुके हमें। अब आप दोबारा बेचना चाहते हो तो फिर विक्रय मूल्य पूछना चाहते हो हमसे, तो फिर दो विक्रय मूल्य हो गए, तो मैं इसको तो बोल देता हूं पहला, इसको बोल देता हूं दूसरा, बात खत्म। ठीक है, अब यहां पर मुझे पूरा सीन समझ में आ गया कि ये वही आदमी है जो बैठा बैठा कल्पनाएं कर रहा है कि मैंने एक बार किसी चीज को बेच दी तो हो सकता है इसको फायदा हो, अगर फायदा हो जाए तो ये आदमी इतना ढीठ आदमी है कि इस तरह की कल्पनाएं करेगा कि किसी वस्तु को बेचने पर 10% का फायदा हो गया। ये फिर कल्पना करेगा कि अगर 30% लाभ लाने के लिए मुझे उसको कितने में बेचना होगा। ठीक है, आदमी है, इच्छाएं कभी शांत होती नहीं। तो इसने देखा कि 70 रुपए में बेचने पर दुकानदार को 15% की हानि होती है। ठीक है, अब देखिए बात परसेंटेज में चल रही है, मैं परसेंटेज में लेके भी इसको करवा देता हूं। कैसे, 15% की हानि हो रही है, इसका मतलब क्या हुआ? ठीक है, 15% की हानि का मतलब क्या हुआ? 15% मतलब 100 पर 15 की हानि हो रही है, मतलब आपको मिल कितने रहे, 85। मैं आपको यहां पर एक चीज बताना चाहता हूं कि 15% की हानि, हानि किस पर होती है? क्रय मूल्य पर। किस पर होती है? क्रय मूल्य पर। तो क्या मैं 15% को 15/100 नहीं लिख सकता क्या?
लिख सकते हैं। तो जब भी बात परसेंट की होती है तो आप तो कसम खा लो कि क्रय मूल्य कितना होता है, हमेशा सौ ही होता है, ठीक है। अब हानि होती है तो सौ में से उतना घटा देना है, लाभ होता है तो सौ में उतना जोड़ देना है। पंद्रह परसेंट की हानि होती है, आपसे कोई भी पूछे, ठीक है, तो आप आंख बंद करके बता देना कि पंद्रह परसेंट की हानि होती है तो क्रय मूल्य सौ होता है तो पंद्रह उसमें से घट जाएगा, यानी पचासी रुपए में वो चीज बिकेगी। हानि जब होती है तो सौ से कम में बिकेगी, अगर लाभ होता है तो चीज सौ से ज्यादा बिकेगी। अगर ये पंद्रह परसेंट का लाभ होता तो आप फटाक से बोलते सर एक सौ पंद्रह में लेंगे, ठीक है। अगर मैं आपसे कहूं तीस परसेंट का लाभ तो आप कहोगे सर विक्रय मूल्य एक सौ तीस, ठीक है। अगर मैं आपसे कहूं कि बताओ पच्चीस परसेंट का लाभ तो आप कहोगे सर एक सौ पच्चीस विक्रय मूल्य। ये बात विक्रय मूल्य की हो रही है, जल्दी जल्दी बताते रहना आप, ठीक है। अगर आपसे कोई कहे कि सत्रह परसेंट का हानि लॉस हो रहा है, ठीक है, तो आपको सत्रह परसेंट का लॉस, इसका मतलब सौ से कम, तो आप क्या बोल दोगे तिरासी, विक्रय मूल्य कितना हो जाएगा तिरासी। अगर मैं आपसे कहूं चालीस परसेंट की हानि तो आप क्या कहोगे विक्रय मूल्य साठ। मैं कहूं सत्तर परसेंट का लाभ तो आप क्या कहोगे विक्रय मूल्य एक सौ सत्तर। वेरी गुड। तो इस तरीके से चीजें सारी इमेजिन करनी है, इसी तरीके से हमें सारी चीजों को ध्यान में रखना है, क्योंकि हमें पता है कि लाभ और हानि परसेंटेज में दी होती है और ये लाभ हानि हमेशा क्रय मूल्य पर रहती है और क्रय मूल्य हमेशा नीचे रहता है। इसका मतलब सौ भी परसेंट में नीचे रहेगा तो क्रय मूल्य ऑटोमेटिकली कितना हो जाएगा, सौ हो जाएगा, ठीक है। अब हम बात करते हैं क्वेश्चन की, वापिस क्वेश्चन पर आते हैं, ठीक है। अब एक चीज बताइए, यहां पर कितनी चीजें दी हुई है, विक्रय मूल्य पहला दिया हुआ है, हानि दी हुई है, विक्रय मूल्य दूसरा वो पूछना चाहता है, तो हमें कोई दिक्कत नहीं है, हम सारी चीजों को अच्छी तरीके से निकाल लेंगे। कैसे निकालेंगे देखो, पंद्रह परसेंट की हानि होती है, इसका मतलब पहला विक्रय मूल्य मुझे पता चल गया, कितना चल गया, पचासी है। पहला विक्रय मूल्य कितना है, पचासी है। आपको सर कैसे पता चला पहला पचासी है? तो मैं आपसे बताऊं कि पंद्रह परसेंट की हानि होती है तो बचा कितना, पचासी। तो ये पचासी परसेंट ही सिर्फ उसको मिल पा रहा है, तो इसका मतलब उस पचासी परसेंट का मान कितना है, एक सौ सत्तर। तो पचासी का मान एक सौ सत्तर रुपए, तो एक का मान कितना आ गया आपको सर एक सौ सत्तर बटे पचासी, यानी कितना आ गया दो रुपए, ठीक है। अब देखिए वो उसे बीस परसेंट लाभ पाने के लिए बेचना चाहता है, मतलब उसको विक्रय मूल्य दूसरा फिर चाहिए, तो फिर चाहिए तो उसको फिर बेचना पड़ेगा। अब उसको कितने में बेचना पड़ेगा, एक सौ बीस चाहता है वो, बीस परसेंट का लाभ, सौ पर बीस यानी एक सौ बीस रुपए वो डिजायर्ड वैल्यू है उसकी। तो आपने देखा एक सौ बीस, अब उसको कितने में बेचना पड़ेगा, एक सौ बीस इंटू एक का मान जब दो है तो एक सौ बीस का मान कितना आ जाएगा दो सौ, चालीस रुपए। क्वेश्चन मात्र दो लाइन में खत्म, यानी बी ऑप्शन आपका सही उत्तर हो जाएगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कोई भी एग्जाम ऐसा नहीं है जिसमें ये क्वेश्चन ना आए, ठीक है। तो आप इस तरीके से इसको कर सकते हो। हमेशा दो विक्रय मूल्य दिया होता है, विक्रय मूल्य हमेशा सौ के नजदीक रहता है। हानि होती है तो सौ में से उतना घट जाता है, लाभ होता है तो सौ में उससे जुड़ जाता है। इतने में बेचने पर दो, यहां पर इस लाइन में दो चीजें चल रही है, इतने में बेचने पर इतने प्रतिशत की हानि होती है। जब मुझे पंद्रह परसेंट लॉस ही हो गया तो मुझे मिला कितना है, पिचासी परसेंट। तो मैं ऐसा कह सकता हूं पिचासी परसेंट की वैल्यू मेरी कितनी है, ऐसा मैं बोल सकता हूं। अगर आप चाहो, आपको ना जचे तो आप ऐसा बोल सकते हो, पिचासी परसेंट का मान कितना है, एक सौ सत्तर, तो एक परसेंट का मान कितना है, दो रुपए। बीस परसेंट लाभ पाने के लिए तो ऑलरेडी जब क्रय मूल्य सौ परसेंट मानता हूं तो बीस परसेंट लाभ लाने के लिए जब बीस जोड़ देता हूं तो एक सौ बीस मेरा सेकेंडरी सेलिंग प्राइस बन जाएगी, विक्रय मूल्य बन जाएगा, जिसका मतलब होगा एक सौ बीस का परसेंट का मान कितना होगा, एक सौ बीस इंटू दो यानी दो सौ चालीस रुपए। ठीक है, समझ में आई बात आपको। दूसरा तरीका, दूसरा तरीका देखो क्या होता है कि विक्रय मूल्य दूसरा अगर निकालना होता है कभी भी तो हमेशा ध्यान में रखना पहला विक्रय मूल्य इंटू जो चाहिए बटे जो है, बस इतना ही करना आपको, इसकी यही ट्रिक हो सकती है। दूसरा विक्रय मूल्य निकालना है तो पहला विक्रय मूल्य इंटू जो चाहिए बटे जो है। अब देखो क्या क्या चाहिए, पहला विक्रय मूल्य कितना है 170, मैंने लिख दिया 170। जो चाहिए, क्या चाहिए, मतलब मैंने कहा था ना बैठे बैठे वो कल्पना करेगा, क्या चाहिए उसको, उसको चाहिए लाभ, कितना चाहिए 20%। अब परसेंट लाभ अकेला कभी नहीं रहता, लाभ और हानि हमेशा 100 के साथ में रहते हैं। आपको ना विश्वास हो तो कोई भी फॉर्मूला उठा के देख लीजिए, हमेशा 100 प्लस लाभ या 100 माइनस हानि लिखी होगी। तो आपने यहां पर देखा क्या चाहिए, लाभ चाहिए, तो 100 प्लस 20 क्या है मेरे पास में, है क्या, हो क्या रहा है, हानि हो रही है, कितने की, 15 की, तो हानि तो घटती है, तो 100 माइनस कितना आ जाएगा 15। ठीक है, ये कितना आ जाएगा भाई 170 इंटू वन सेवेंटी इंटू एक सौ बीस और बटे में पचासी, कितना आ जाएगा भाई ये कट कटा के दो सौ चालीस रुपये। तो आप इस तरीके से भी इसको फाइंड आउट कर सकते हैं, करने के बहुत सारे तरीके हैं, किसी भी तरीके से इसको आप निकाल सकते हो। ठीक है, चाहो तो आप एक चीज देखो, ये वही चीज है, एक वस्तु की बात हो रही है, जो दुकानदार है ना एक वस्तु की बात कर रहा है, ये वही वस्तु है जो उसने खरीदी है। अब बार बार तो इसको खरीद नहीं सकता, एक ही बार खरीदेगा। इसका मतलब आप कह सकते हो सर इसको बेचने के लिए वो दो क्रियाकलाप कर रहा है, लेकिन खरीदने के लिए उसने एक ही बार खरीदा, इसका मतलब क्रय मूल्य दोनों केस में सेम होगा। क्रय मूल्य कितना होगा, सेम होगा। तो आइए हम उसी के अकॉर्डिंग इसको फिर कर लेते हैं दोबारा। ठीक है, कैसे, एक सौ सत्तर रुपए में इसने बेचा, पंद्रह परसेंट का लॉस, कितने में बेचे ताकि बीस परसेंट का प्रॉफिट है। ठीक है, मुझे क्या निकालना है, क्रय मूल्य। क्रय मूल्य हमेशा क्या होता है, विक्रय मूल्य इंटू पहले की प्राइस है तो सौ प्लस माइनस प्रॉफिट या लॉस ऐसे रहेगा। ठीक है, पहले की प्राइस कुछ भी निकालते हैं तो बट्टे में रहती है, जो घटना बढ़ना सारा बट्टे में रहता है। ठीक है, अब देखिए मुझे क्या करना है, मैं ऐसा क्यों कर रहा हूं आपको पता है, इस केस में चाहे इस केस में, चाहे पहले केस में चाहे दूसरे केस में, वस्तु वही थी, एक ही वस्तु थी, इसका मतलब क्रय मूल्य दोनों केस में समान था। तो इसका क्रय मूल्य और इसका क्रय मूल्य दोनों केस में क्या होगा, समान होगा। तो मैं पहला क्रय मूल्य बराबर क्या लिख दूं, दूसरा क्रय मूल्य। ठीक है, बात अपनी अपनी समझ की होती है, अगर हम थोड़ा चीजों को समझने लग जाएंगे तो सारी चीजें अपने आप समझ में आ जाती है, शॉर्टकट बनाने नहीं पड़ते, अपने आप बनने लग जाते हैं। फिर देखिए क्रय मूल्य यहाँ पर कितना है, एक सौ सत्तर इंटू कितना आ जाएगा भाई, सौ बटे, मैं कह रहा हूं कि क्रय मूल्य जब भी निकालते हैं, पहले की कुछ भी चीज निकालते हैं तो कमी वृद्धि हमेशा नीचे होती है। तो मैं बट्टे में क्या कर दूं, पचासी। आपको सर पचासी कैसे किया, देखिए यहाँ पर लॉस हो रहा है, क्या हो रहा है, लॉस, हानि हो रही है। हानि हमेशा घटती है, उसका नेचर ही घटने का है। ठीक है, आगे चलते हैं। क्रय मूल्य विक्रय मूल्य we don't know, हमें नहीं पता विक्रय मूल्य क्या है, तो हम सपोज कर लेते हैं कि वो क्या है आपका एक्स है, इंटू सौ बटे हम कितना कर देंगे एक सौ बीस। एक सौ बीस क्यों किया, क्योंकि देखो क्रय मूल्य निकाल रहे हैं तो क्रय मूल्य निकाल रहे हैं तो कमी या वृद्धि हमेशा नीचे रहती है, तो लाभ है तो लाभ जुड़ेगा। ठीक है, अब देखिए सौ से सौ गया, ठीक है, ये सौ से सौ गया, और कुछ ये पचासी से ये कितना आ गया दो, तो x का मान कितना रहा एक सौ बीस इस साइड आ गया, तो दो इंटू एक सौ बीस यानी कितना आ गया x का मान दो सौ चालीस रुपए, कितना आ गया दो सौ चालीस रुपए। बस इतना सिंपल क्वेश्चन था। तो मैंने इसको करने के आपको तीन तरीके बता दिए। ठीक है, तरीके और भी हो सकते हैं, कुछ तरीके ऐसे भी होते हैं कि मैं बताने को आप ऐसा भी बता दूं क्वेश्चन देख के डायरेक्ट आप उस पर टिक कर दो, लेकिन वो चीज़ तभी कर पाओगे, तभी आप लोगों के लिए वो बेनिफिशियल है जब आपको बेसिक सारी चीज़ें आती है। ठीक है, बताओ मुझे नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसका आंसर कैसे निकालोगे। सेम उसी थीम पर है, सेम उसी पैटर्न पर है, बस आपको जल्दी से इसका आंसर बताना है। एक व्यक्ति को एक वस्तु चार हजार रुपए में बेचने पर बीस परसेंट की हानि होती है, तो उसे चालीस परसेंट की हानि, उसको चालीस परसेंट की हानि प्राप्त करने के लिए, लाभ नहीं है, चालीस परसेंट की हानि प्राप्त करने के लिए उस वस्तु को किस कीमत पर बेचना होगा। देखो आदमी इस टाइप के भी होते हैं कि उसको बीस परसेंट की हानि होगी फिर भी वो हानि चाहता है। तो मैं सेकंड अगर एसपी निकालना चाहता हूं तो मैं डायरेक्ट कह सकता हूं चार हजार इंटू क्या है मेरे पास, हानि है, तो सौ में से घट जाएगी तो अस्सी। क्या चाहिए मुझे, हानि फिर चाहिए, तो कितना आ जाएगा साठ। तो आपका ये सारा कैसे, सॉरी क्या चाहिए मुझे, मुझे चाहिए हानि कितने की, चालीस परसेंट, तो जो चाहिए वो ऊपर रहेगा, जो चाहिए वो ऊपर रहेगा, तो सौ माइनस चालीस बट्टे में क्या है मेरे पास में, हानि है, तो सौ माइनस बीस, ठीक है। तो यहाँ पर देख लीजिए कितना आ जाएगा, चार हजार इंटू चार हजार इंटू साठ बट्टे अस्सी, ये जीरो से जीरो गया, कितना आ जाएगा आपका पचास, और ये कितना आ गया आपका तीन हजार। तो डी ऑप्शन आपका राइट आंसर, ठीक है। अब आप इसको करने के लिए आपके पास में इतने सारे मेथड हैं, तीन मेथड मैं आपको बता चुका हूं, किसी भी मेथड से आप कर सकते हो। हर क्वेश्चन के लिए मैं आपको वही मेथड रिपीट नहीं करूंगा, ठीक है। फिर भी मैं सेकंड जो मेथड है आपका फिर बता देता हूं। दूसरा तरीका इसको क्या है कि 20% की हानि होती है, तो मुझे मिल कितना आ रहा है अस्सी परसेंट, मेरा एसपी कितना है अस्सी परसेंट, अस्सी परसेंट का मान कितना है आपका चार हजार रुपये, अस्सी परसेंट का मान कितना है चार हजार, एक परसेंट का मान कितना है चार हजार बट्टे अस्सी, ठीक है, कितना आ जाएगा भाई पचास। अब देखिए मुझे निकालना क्या है, अब मुझे फिर हानि निकालनी है चालीस परसेंट की, तो मुझे एसपी कितना है मेरा, विक्रय मूल्य कितना बचेगा, जो चालीस परसेंट मैं खुद हानि चाह रहा हूं तो विक्रय मूल्य बचेगा कितना, तो आपको सर साठ ही बचेगा। तो फिर मतलब ये हुआ कि मान मुझे साठ परसेंट का निकालना है, तो साठ इंटू पचास यानी कितना हजार रुपये हो गया, तीन हजार रुपये हो गया, कितना हो गया तीन हजार रुपये, ठीक है। आई बात समझ में? तो उम्मीद करता हूं कि आप सारे मेरे क्वेश्चंस हैं वो अच्छी तरीके से समझ रहे होंगे। आपको फिर भी कोई दिक्कत आती है तो वीडियो आप पॉज करोगे या वापस इस क्वेश्चन को, मतलब कोई भी क्वेश्चन जहां आपको दिक्कत आ रही है तो वापस उनको देखोगे, और मुझे उम्मीद है कि आप वापस उसको अच्छी तरीके से कवर कर लोगे। फिर देखो, राम को एक वस्तु तेरह सौ बीस रुपए में बेचने पर बीस प्रतिशत का लाभ होता है, यदि उसे सात सौ सत्तर रुपए में बेचने पर कितने प्रतिशत का लाभ अथवा हानि होगी, ठीक है। अब देखिए पहले वाले में तो ये था कि दो परसेंटेज दिए हुए थे, ठीक है, इसी का सेकंड टाइप है। अभी जो हमने दो क्वेश्चन जो लास्ट किए थे वो पहले टाइप के थे जिनको हम फर्स्ट टाइप का कह सकते हैं, और अभी जो हम क्वेश्चंस कर रहे हैं वो सेकंड टाइप के। अब इसमें क्या होगा, दोनों एसपी दिए होंगे, क्या दिए होंगे, दोनों एसपी दिए होंगे, तो यहां पर भी आपको कोई घबराना नहीं है, ठीक है। आपको जो चीज दी हुई है ना उसके अकॉर्डिंग ही चलना है, जो हमने किया उसका सेकंड फॉर्म है ये। तो हम कैसे करेंगे कि राम को एक वस्तु तेरह सौ बीस रुपए में बेचने पर बीस परसेंट का लाभ होता है, यदि उसे सात सौ सत्तर रुपए में बेचने पर कितने प्रतिशत का लाभ अथवा हानि होगी, तो हम उसको इस क्वेश्चन को भी उसी तरीके से कर सकते हैं। कैसे, या तो आप इसको इस तरीके से कर सकते हो कि दोनों चीजें आपको दे रखी है, एक परसेंट आपको निकालना है, तो आप कैसे करोगे, तेरह सौ बीस रुपए में बेचने पर बीस परसेंट का लाभ होता है। और एक चीज बताऊं, हमेशा मैथ में एक चीज होती है जो ज्ञात होता ऐसे होता है मैथ्स में, एक तो होती है एल एच एस साइड, एक होती है आर एच एस साइड, मतलब ये दायां पार्ट होता है, ये बायां पार्ट होता है, ठीक है। जो ज्ञात करनी है वो इस साइड में रहती है और जो ज्ञात है वो हमेशा इस साइड में रहती है। इस चीज को ध्यान में रखिए, एक ज्ञात करनी है और एक ज्ञात है, तो जो ज्ञात है वो इस साइड में रहती है, जो ज्ञात करनी है वो इस साइड में रहती है। आप एक चीज बताओ, क्या ज्ञात है मेरे पास में? दोनों एसपी ज्ञात है, कोई दिक्कत नहीं, वो इस साइड में रहेंगे। क्या ज्ञात नहीं है मुझे? मुझे परसेंटेज वाला नहीं है, क्योंकि परसेंटेज वाला एक दे रखा है, क्योंकि इससे ये एसोसिएटेड है, ये चीज इसके साथ में एसोसिएटेड है, ये इसके साथ में जुड़ी हुई है, तो इसके साथ में भी कुछ जुड़ा हुआ होना चाहिए, इसका मतलब परसेंटेज नहीं है, ठीक है। तो मैं इसको ऐसे लिखूंगा, देखो तेरह सौ बीस रुपए किसके बराबर, बीस परसेंट का लाभ, तो एसपी, ये एसपी है, तेरह सौ बीस रुपए में बेचने पर विक्रय मूल्य का प्रोसेस हो रहा है, तो one three two zero is the selling price of any item, और इस केस में आपको क्या हो रहा है, ट्वेंटी परसेंट का प्रॉफिट। तो ये तेरह सौ बीस रुपए किसके बराबर है, एक सौ बीस, एक का मान कितना आ गया, एक सौ बीस बटे तेरह सौ बीस, ठीक है। अब देखो दूसरी क्या दिया, सात सौ सत्तर रुपए। जब एक का मान ये है, मैं इसको इस तरीके से लिख लेता हूं, ये कट जाएगा, बारह से क्या आ जाएगा ग्यारह, एक का मान एक बटे ग्यारह आ गया, एक का मान एक बटे ग्यारह है, तो सात सौ सत्तर रुपए में कितना होगा, तो सात सौ सत्तर को मैं फिर एक बटे ग्यारह इंटू सात सौ सत्तर कर देता हूं, तो ग्यारह से कट के कितना आ गया भाई, सात बार या सत्तर। मतलब ये हुआ कि जब तेरह सौ बीस रुपए में बेचता हूं तब एक सौ बीस मिलते हैं, ठीक है, सौ से बीस परसेंट ज्यादा, इसका मतलब बीस परसेंट का क्या हो रहा है फायदा। लेकिन सात सौ सत्तर में बेचता हूं तो मुझे सत्तर ही मिलते हैं, तो हम कंपेयर किससे करते हैं, सौ से। तब मुझे पता चला कि जब सत्तर ही मिलते हैं तो यहां तो कुछ कमी हो रही है, तो पता चला कितनी कमी हो रही है, तो सौ में से जब सौ करने के लिए कितनी कमी हो रही है, तीस की, तो मतलब मुझे हानि हो रही है कितनी, तीस परसेंट की हानि हो रही है। सौ से कितना ज्यादा परसेंटेज प्रॉफिट है, सौ से कितना कम प्रतिशत हानि। तो इस तरीके से हम इसको कर सकते हैं, ठीक है। दूसरा तरीका क्या, हमने जो अभी हमने किया था, जो मेथड हमने अभी देखा था, तो वो मेथड भी आप यहां पर लगा सकते हो, सेम उसी तरीके से इसको कर सकते हो, ठीक है। देखिए कैसे करेंगे, तेरह सौ बीस रुपए। मुझे क्या चाहिए, जो दिया क्या, पहले तो ये देखो मुझे दिया क्या है, दिया क्या है, मुझे एक चीज दे रखी है, ये ये दोनों दी हुई है, तो आप ये ऐसा कह सकते हो ये दिया है मेरे पास में, ये डिजायर्ड है। तो जो डिजायर्ड वैल्यू होती है ना, जो ऊपर होती है, मतलब ये चाहिए मैं बेचने पर, मतलब वो आगे की बात कर रहा है, तो मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं, ठीक है, कि 770 मुझे चाहिए, कितने में, 1320 में बेचा था। जस्ट उसका उल्टा कर दो, जब 1320 में बेचा तो 20% का लाभ हुआ था, तो 1% आपको निकालना है, तो यहाँ पर कितना आ रहा है आपका 20%, तो लाभ तो 120, इसको काट पीट लो, ये 0 से 0 गया, ये कितना आ गया 11, 11 से ये कट के कितना आ गया 70। तो पता चला ये जो परसेंट है वो 70% है। जो एसपी है, परसेंट में जो एसपी है, सेलिंग प्राइस है, विक्रय मूल्य, वो कितना है 70 है। इसका मतलब मुझे नुकसान कितना हो रहा है, 30% का लॉस हो रहा है। नुकसान कितना हो रहा है, 30%, ठीक है। जो हानि है वो कितनी हो रही है, 30% की मुझे हानि हो रही है, ठीक है। तो इस तरीके से आप इसको कर सकते हो। तो बहुत ही अच्छे क्वेश्चन है। जल्दी से मुझे नेक्स्ट क्वेश्चन करके बता दो कि 630 रुपये में बेचने पर 30% की हानि होती है, यदि 1350 रुपये में बेचने पर कितने प्रतिशत का लाभ होगा यदि उसे 1350 रुपये में बेचा जाए। अब इस क्वेश्चन को कैसे करोगे, तो करने के लिए यार आपको सेकंड एसपी चाहिए, परसेंट में सेकंड एसपी चाहिए, तो परसेंट में एक, जब परसेंट वाला एक चाहिए तो एक दिया होगा, तो आपने यहाँ पर देखा ये कितना आपको दिया, 30% हानि होती है, तो ये 70 ही दिया है, ठीक है। क्या चाहिए, यदि उसे इतने में बेचा जाए तो 1350 में बेचा जाए, जो चाहिए वो ऊपर रहता है, दिया क्या है फिर नीचे 630, ठीक है। 0 से 0 गया, ये कितना आ जाएगा आपका नौ होता है क्या, नौ इंटू सात तिरसठ, फिर नौ से इसको भाग दिया, एक बार गया, फिर ये पांच बार जीरो, मतलब परसेंटेज एसपी की हम बात करें तो 150 आ रहा है, मतलब ये 100 से भी ज्यादा है, तो 100 से ज्यादा है तो कितना ज्यादा है, 50% लाभ हो रहा है, जितना ज्यादा उतना ही लाभ, 50% का लाभ, यानी डी ऑप्शन आपका सही उत्तर हो जाएगा। तो इस तरीके से आप क्वेश्चंस को कर सकते हो, ठीक है। और आप जो भी दूसरा मेथड है वो भी आप इसमें लगा सकते हो। तो इस तरीके से आप सारे क्वेश्चंस हैं इनको आप एक दूसरे के साथ में कंपेयर करके, भाई इनके पार्ट कैसे भी चेंज हो सकते हैं, क्योंकि इसमें तीन चार चीजें दी हुई होती है, तो कैसे भी करके इनको वो टाइप वाइज इनको रोटेट करवा सकता है। तो इस तरीके से आप इन क्वेश्चंस को अच्छी तरीके से सॉल्व करने। हमने इस वीडियो में जितने भी क्वेश्चंस किए बहुत अच्छे क्वेश्चंस थे, एग्जाम में आने लायक क्वेश्चंस थे, चाहे आपका किसी भी लेवल का एग्जाम हो, चाहे ए ग्रुप बी ग्रुप या सी ग्रुप डी ग्रुप, किसी भी लेवल का एग्जाम है, सभी एग्जाम में से इसमें से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो इस तरीके से आप सभी क्वेश्चंस की रेगुलर प्रैक्टिस कीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो में अपने पढ़ते हैं इससे रिलेटेड हाई लेवल के और अच्छे क्वेश्चंस। तब तक thank you so much, wish you all the best.